अगर हम लोग सिंगल फेज इंडक्शन मोटर को कैपेसिटर से स्टार्ट कर रहे हैं और उसके अंदर कैपेसिटर का इस्तेमाल केवल स्टार्टिंग में कर रहे हैं तो ऐसे केस में हमें हाईएस्ट स्टार्टिंग टॉर्क मिलेगा। अगर वहीं पे हम लोग कैपेसिटर का इस्तेमाल केवल रन कराने के लिए कर रहे हैं, यानी कि स्टार्टिंग में नहीं कर रहे हैं, केवल रन कराने के लिए, तो ऐसे केस में मुझे बेस्ट रनिंग परफॉर्मेंस मिलेगी। लेकिन अगर हम लोग इनके मिड में कहीं ऑपरेट करते हैं, यानी कि अगर हम लोग अपने मोटर में कैपेसिटर का इस्तेमाल कैपेसिटर को स्टार्ट और रन दोनों चीज़ें कराने के लिए कर रहे हैं, तो ऐसे केस में ना तो मुझे हाईएस्ट स्टार्टिंग टॉर्क मिलेगा, ना ही मुझे बेस्ट रनिंग परफॉर्मेंस मिलेगी। ये कौन सी मोटर होती है, इसको हमने जस्ट प्रीवियस लेक्चर में देखा था, जिसमें हमने जाना था capacitor start capacitor run motor के बारे में, ठीक है। नाउ यहाँ से ये चीज़ पिक्चर क्लियर थी, क्या प्रॉब्लम थी वो आपको समझ में आ गई होगी कि ना तो ये बहुत अच्छा स्टार्टिंग टॉर्क दे पा रही थी, ना ही बहुत अच्छी रनिंग परफॉर्मेंस दे पा रही थी। तो सॉल्यूशन क्या था, हमने कहा क्यों ना हम लोग ऐसी एक मशीन डिजाइन करें जिसमें कैपेसिटर स्टार्ट मोटर की हाईएस्ट स्टार्टिंग टॉर्क वाला फीचर भी इन्वॉल्व कर लें और बेस्ट रनिंग परफॉर्मेंस को भी इन्वॉल्व कर दें। और यहाँ से जन्म होता है हमारे पास double two value capacitor start motor का, यानी कि टू वैल्यू कैपेसिटर मोटर की जानी जाती है, या फिर इन्हें हम लोग Double capacitor motor के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। और मेरा नाम pranjal है और आज हम लोग इसी के बारे में चर्चा करेंगे, double capacitor split phase induction motor के बारे में जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर मैं डिजाइन की बात करूं तो प्रीवियस जितने भी लेक्चर्स हुए हैं उसके अंदर हमने कैपेसिटर स्टार्ट इंडक्शन मोटर देखी, इनका पूरा हमने स्ट्रक्चर जाना था। देन हमने कैपेसिटर में इसके अंदर से सेंट्रीफ्यूगल स्विच हटा दिया था जब, तो हमें क्या मिला था, capacitor start capacitor run motor मिल गई थी, जो जस्ट प्रीवियस लेक्चर के अंदर हमने चर्चा की थी जिसके बारे में। देन फाइनली इस लेक्चर के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं capacitor start double capacitor motor की, यानी कि ऐसी मोटर जिनके अंदर दो कैपेसिटर लगे होते हैं, ठीक है। ये बेसिकली दोनों का इन्वॉल्वमेंट है, यानी कैपेसिटर स्टार्ट इंडक्शन मोटर और capacitor start capacitor run motor में से अगर दोनों को मैं मिला दूंगा तो मुझे ये स्ट्रक्चर मिलेगा। नाउ अगर इस स्ट्रक्चर को ध्यान से देखो तो इसके अंदर ये देखिए सेंट्रीफ्यूगल स्विच का भी इस्तेमाल किया गया है, सेंट्रीफ्यूगल स्विच का भी, सेंट्रीफ्यूगल स्विच भी मैंने इस्तेमाल करा है, ठीक है। और इसके अंदर देखो एक कैपेसिटर वन यूज हुआ है सी वन, ये सी वन आप देख सकते हो क्या हुआ, ये सी वन जो है ये कनेक्टेड है इस सेंट्रीफ्यूगल स्विच से, यानी कि ये कौन सा है, ये हमने एक आइडिया लिया है स्टार्ट इंडक्शन मोटर से, यानी कि ये वाला जो सी वन है इसका काम है कैपेसिटर स्टार्ट इंडक्शन मोटर की तरह मोटर को स्टार्ट करवाना, कैपेसिटर स्टार्ट, यानी कि ये वाला जो है सी वन ये केवल ऑपरेट करेगा एट द स्टार्टिंग, यानी कि ओनली स्टार्टिंग में ही ऑपरेट करेगा, ओनली स्टार्टिंग, ठीक है। तो इसका काम क्या है, सी वन का काम है कैपेसिटर स्टार्ट की तरह मोटर को वर्क करवाना, यानी कि इस मोटर की तरह वर्क करवाना। इसके लिए कौन सा कैपेसिटर मैं यूज कर रहा हूँ, सी वन कैपेसिटर, ठीक है। वहीं दूसरा दूसरा कैपेसिटर जो मैंने यूज करा है सी टू, इसको देखो तो सी टू के जरा कनेक्शन को आप देखो तो सी टू कनेक्शन हमारा कुछ इस तरीके से आया और ये कनेक्टेड है, यानी कि कहीं भी सेंट्रीफ्यूगल स्विच नहीं है, यानी कि कौन सा स्ट्रक्चर है ये वाला, यानी कि यहां से मैंने कौन सा कैपेसिटर उठाया है, ये वाला कैपेसिटर कौन सा है, सी टू है। इसका काम क्या है, इसका काम है कैपेसिटर के स्टार्टिंग में भी लगे रहना और कैपेसिटर के रन पोजीशन में भी लगे रहना, ठीक है। बात समझ में आ रही है। तो यानी कि ये वाला जो कैपेसिटर है सी टू, ये क्या करेगा, रनिंग में भी लगा रहेगा और स्टार्टिंग में भी लगा रहेगा, ठीक। तो ये इस तरीके का जो स्ट्रक्चर होता है इसे हम लोग कहते हैं Double capacitor induction motor, यानी कि इसके अंदर दो कैपेसिटर की वैल्यूज होती है।
इसमें से एक कैपेसिटर C1 जो है ये सेंट्रीफ्यूगल स्विच से कनेक्ट होता है और ये केवल तभी तक ऑपरेट करेगा जब तक जब तक तुम्हारी motor N R S N S W जो मैंने बताया था तुम्हें सेंट्रीफ्यूगल स्विच की जो स्पीड होती है उससे कम चलेगी, तब तक ऑपरेट करेगा। जैसे ही एक बार मोटर तुम्हारी एक पर्टिकुलर स्पीड को गेन कर लेगी seventy to eighty percent of rated speed, उस केस में क्या होगा, सेंट्रीफ्यूगल स्विच जो होगा वो ऑपरेट कर जाएगा। ठीक, तो ये है आपका रन कैपेसिटर है और this one is the start capacitor. यहाँ पे थोड़ा सा मैंने लिख दिया, आई होप ये चीज क्लियर हो रही होगी, नहीं हो रही तो मैं आपके सामने कर देता हूँ। ठीक है, तो देखो ये वाला जो कैपेसिटर है C1, ये तुम्हारा क्या है, स्टार्ट कैपेसिटर है, वहीं पे जो C2 है ये क्या है, तुम्हारा रन कैपेसिटर है। ठीक, आई होप ये चीज क्लियर हो गई होगी। आगे चलते हैं, इस चीज में कोई डाउट नहीं होना चाहिए ना। अगर कैपेसिटर स्पेसिफिकेशन की बात कर लें तो हमारे पास एक है स्टार्ट कैपेसिटर C1 और एक है रन कैपेसिटर C2। ठीक है, अब दोनों के स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं। पहला वाला शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए चाहिए ऑलरेडी, यानी कि ये वाला जो C1 capacitor है, एक्चुअल में बात समझो, C1 capacitor हम ले रहे हैं capacitor start induction motor से, और C2 capacitor जो ले रहे हैं ये हमने जो जस्ट प्रीवियस देखा था capacitor run capacitor start induction motor से। तो बस इन्हीं दोनों को हमने मिला के जो मोटर बनाई है वही हमारी double capacitor double rating motor है। ठीक है, तो उसी के हम लोग जरा देखते हैं। सबसे पहला, क्योंकि पहला वाला कैपेसिटर हमने capacitor start से लिया है तो ओनली फॉर शॉर्ट ड्यूरेशन होगा। ये क्या होगा, कंटिन्यूस ड्यूरेशन के लिए होगा। इसके में C1 जो होगा वो हाई वैल्यू कैपेसिटर होना चाहिए, 250 माइक्रोफैरेड से ज्यादा का, जबकि C2 जो होगा वो 2 माइक्रोफैरेड के आसपास होना चाहिए। ये इलेक्ट्रोलिटिक होगा C1, जबकि दूसरा क्या होगा, ऑयल एंड पेपर कैपेसिटर होगा। ये दोनों ये दोनों डिफरेंसेस बेसिकली बिल्कुल वैसे ही हैं जो मेरा लेक्चर आपने इससे जस्ट प्रीवियस और उससे प्रीवियस उन दोनों लेक्चर को कंपेयर करोगे तो यही हमें मिलेगा। ठीक है, तो यानी कि हमने क्या करा, दोनों की अच्छी अच्छी बातें दोनों कैपेसिटर को लेके इसमें जोड़ दिया है, इसीलिए two value capacitor induction motor कहलाती है। खास बात क्या है, C1 is 10 to 15 times stronger than C2। ये बात तुम्हें याद रखनी है कि जो C1 लगा रहे हो यानी कि ओनली फॉर starting C1, यानी कि कौन सा कैपेसिटर है ये जो केवल हम लोग starting के टाइम पे यूज करते हैं, ये क्या होगा 10 टू 15 टाइम्स, यानी कि 10 से 15 गुना जो है स्ट्रॉन्गर होगा देन C2। यानी कि जो तुम्हारा रन कैपेसिटर है वो बहुत ज्यादा वीक लोगे और जो कैपेसिटर स्टार्ट जो स्टार्ट कैपेसिटर है वो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग लोगे, 10 to 15 time stronger than C2। ठीक, वर्किंग देख लेते हैं। अगर हम वर्किंग की बात करते हैं, ठीक है, तो अगर आप वर्किंग की बात करते हैं हम लोग तो सबसे पहले starting केस को जरा देखते हैं। अगर starting केस की केवल ऊपर नजर डाली जाए तो starting केस में हमें इस तरीके का स्ट्रक्चर, यानी कि मैंने क्या करा, जो अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले सर्किट डायग्राम बताया था, बस उसी सर्किट डायग्राम को मैंने सेपरेट कर लिया है, उसके ऊपर से रोटर और स्टेटर का जो स्ट्रक्चर था उन्हें हटा दिया है। अगर हमारे पास इस तरीके का सर्किट डायग्राम मुझे मिलता है तो starting के टाइम पे क्या होगा, खास बात देखने वाली है, starting के पर्टिकुलर टाइम पे ये जो सेंट्रीफ्यूगल स्विच होगा ये क्या होगा, ये क्लोज होगा। देखो ये स्विच क्या है, क्लोज है, इसको मैं लिख दे रहा हूं। और ये सेंट्रीफ्यूगल स्विच है, इसका मतलब क्या हुआ, C1 जो है ये तुम्हारा क्या है, ये तुम्हारा ऑन है, यानी कि पिक्चर के अंदर मौजूद है। C2 ये क्या है, C2 के बारे में मैंने आपको बता दिया, परमानेंटली कनेक्टेड रहता है, ये परमानेंटली परमानेंटली कनेक्टेड, ये तो परमानेंटली कनेक्टेड है तो इसमें तो कुछ करना नहीं है, लेकिन C2 जो C1 जो है ये ऑन है, इसका ध्यान रखना, ठीक है। C1 ऑन है क्योंकि स्विच ऑन है, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर सकता हूँ, सिंप्लीफाई कर दें तो कुछ इस तरीके का मुझे सर्किट मिल जाएगा कि हमारे पास जो C1 है और C2 है वो दोनों के दोनों एक तरीके से पैरेलल में ऑपरेट करेंगे, ठीक है। ये देखो किस बिल्कुल वैसी चीज है, इसी मॉडल को मैंने इसमें कन्वर्ट कर दिया जिसमें C1 क्या है तुम्हारा, ये तुम्हारा स्टार्ट कैपेसिटर है और C2 क्या है, रन कैपेसिटर है। क्योंकि ये रनिंग है इसलिए देखो हमेशा परमानेंटली कनेक्ट रहेगा, जबकि C1 वाया सेंट्रीफ्यूगल, सेंट्रीफ्यूगल स्विच, ठीक है, सेंट्रीफ्यूगल स्विच से CFS कह देता हूं मैं, सेंट्रीफ्यूगल स्विच से कनेक्टेड रहेगा, ठीक। आई होप इजी क्लियर हो गई होगी। नाउ ऐसे में जो इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस मुझे मिलेगा वो C1 प्लस C2 मिलेगा। देखो आप लोगों को ये चीज पता होगी, रूल है कि कैपेसिटर जब पैरेलल में कनेक्टेड होते हैं in parallel combination, in parallel, in parallel connection, अगर पैरेलल कनेक्शन की बात करते हैं तो ऐसे केस में क्या होता है, सी इक्विवेलेंट जो होता है वो कितना होता है, C1 प्लस C2, यानी कि दोनों कैपेसिटर क्या होंगे, पैरेलल में जुड़ जाते हैं, और सीरीज में क्या होता है, one by C one upon one by plus one by C two करके आंसर आता है, ठीक है। तो ये आपको पता होगा। तो ऐसे केस में क्या होगा, यानी कि जब तुम मोटर को स्टार्ट करोगे ऐसे केस में C1 और C2 दोनों एडअप हो जाएंगे, यानी कि मैक्सिमम कैपेसिटेंस तुम्हें मिलेगा, मैक्सिमम कैपेसिटेंस ऑफर होगा, मैक्सिमम कैपेसिटेंस हम लोग को ऑफर होगा at the time of starting, यानी कि जब भी तुम स्टार्ट करोगे तो मैक्सिमम कैपेसिटेंस तुम्हें मिलेगा, ठीक, स्टार्ट में। और जब मैक्सिमम कैपेसिटेंस मिलेगा तो टॉर्क भी तुम्हें बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा। अभी आने वाली चीजें में हम लोग इसको सीखेंगे, यानी कि हाई स्टार्टिंग टॉर्क तुम्हें मिलेगा, ठीक। नाउ अब देखते हैं दूसरा केस, यानी कि आफ्टर एनएसडब्ल्यू, यानी एनएसडब्ल्यू क्या है ये तुम्हें बताया था मैंने, स्पीड होती है जिसपे सेंट्रीफ्यूगल स्विच ऑपरेट कर जाता है, यानी कि वो स्पीड जिसपे सेंट्रीफ्यूगल स्विच ऑपरेट कर जाएगा, ठीक। तो प्रीवियस केस में सेंट्रीफ्यूगल स्विच ऑन था, ठीक। अब क्या होगा, ये स्विच ऑफ हो जाएगा इस तरीके से, सर्क-, बिल्कुल सर्किट को ब्रेक कर देगा। और ऐसा करने पे क्या होगा, ऐसा करने पे आपके जो C1 और C2 हैं उनको जरा ध्यान से देखो, तो ये C1 जो तुम्हारा है ये पिक्चर से डिस्कनेक्ट हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, डिस्कनेक्ट हो जाएगा पिक्चर से, ये डिस्कनेक्ट हो जाएगा, क्लियर हो रहा है। और C2 जो होगा वो रिमेन कनेक्टेड, C2 क्या है, क्योंकि रन कैपेसिटर है तो ये रिमेन कनेक्टेड, ठीक, रिमेन कनेक्टेड, ठीक है। आई होप जी समझ में आ रही है, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। नाउ सी इक्विवेलेंट कितना था, C1 प्लस C2 था, पर क्योंकि C1 डिस्कनेक्ट हो गया तो अब सी इक्विवेलेंट कितना रह जाएगा, केवल C2 के बराबर रह जाएगा, ठीक, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। खास बात, इस तरीके से हम लोग जब इस तरीके का हम लोग सेक्शन लेते हैं या इस तरीके की हम लोग जब डिजाइनिंग करते हैं जिसमें हम लोग दो वैल्यू का कैपेसिटर ले रहे होते हैं, तो सबसे बड़ी चीज हमें क्या मिलती है, जो मेन वे मिलता है, तो ये the this way optimum starting भी मिल जाएगी। ऑप्टिमम स्टार्टिंग क्यों, क्योंकि दो capacitor C1 प्लस C2 मिलेंगे तो बहुत हाई कैपेसिटेंस मिलेगा, तो बहुत तगड़ी स्टार्टिंग मिल जाएगी, और ऑप्टिमम रनिंग कंडीशन भी मिल जाएगी। रनिंग कंडीशन ऑप्टिमम क्यों मिलेगी, क्योंकि C2 जो होगा वो रिमेन कनेक्टेड, यानी कि कनेक्टेड ही रह जाएगा। जबकि अगर प्रीवियस मोटर की बात करें, यानी कि जो हमने कल डिस्कस करी थी एक लेक्चर पहले, जिसमें हमने देखा था capacitor run capacitor start induction motor, वहां पे स्टार्टिंग टॉर्क इतना अच्छा नहीं मिल रहा था। क्यों, क्योंकि उसके अंदर जो हम लोग कैपेसिटर ले रहे थे वो मीडियोकर रेंज का ले रहे थे और वो उतना अच्छा capacitance provide reactive power impulse नहीं दे पा रहा था, जिससे तुम्हें हाई स्टार्टिंग टॉर्क मिलता। लेकिन यहाँ पे ये चीज संभव हो जाएगी क्योंकि C1 और C2 एड अप होंगे स्टार्टिंग में।
अब हम लोग स्पीड टॉर्क की एनालिसिस कर लेते हैं। हम लोगों ने पुरानी एनालिसिस काफ़ी ज़्यादा की हुई है। नाउ अब हम लोग स्पीड टॉर्क की अगर एनालिसिस करें तो स्पीड टॉर्क कर्व जो होता है ये हो गया पहला कर्व मैंने बनाया आपके लिए मेन वाइंडिंग का, यानी केवल मेन वाइंडिंग थी। दूसरा कर्व था capacitor start induction motor का। नाउ तीसरा कर्व जो होगा ये होता है capacitor start capacitor run motor का, ठीक है। यानी कि अगर हम तीनों कर्व को मेंशन कर दें कौन कौन से कर्व हैं उसको देख लेते हैं, तो दिस वन इज द, ये वाला कौन सा है, ये है तुम्हारा विदाउट स्टार्टर, यानी कि विदाउट स्टार्टर अगर तुम बना रहे हो तो तुम्हें इस तरीके कर्व देखने को मिलेगा, ठीक है। ये हो गया तुम्हारा capacitor run motor का, कैपेसिटर रन अगर लगा रहे हो, इसमें कौन सा कैपेसिटर यूज कर रहे थे, सी वन। और ये वाला जो है, ये वाला कौन सा है, ये जब कैपेसिटर, सॉरी ये वाला ऊपर वाला जो है इसको हम लोग लिखेंगे कैपेसिटर रन नहीं बल्कि capacitor start. This one is not run, this one is capacitor start. Capacitor start induction motor जो मैंने बताया था तुम्हें शुरुआत के लेक्चर में, तो ये करवाया था। capacitor run motor जब बनाई मैंने तो मुझे ये कर्व मिला था, इसको मैंने नाम दे देता हूँ सी टू, सी टू के कारण, ठीक। तो बात समझ में आ गई होगी। यानी कि अब देखो, अब हमें क्या करना है, जस्ट मिड का कर्व बनाना है, यानी कि दोनों कर्व को मिला के बनाना है। तो ऐसे केस में क्या होगा, ये वाला जो कर्व है पर्टिकुलर कर्व सी, ये वाला सी टू, ठीक। तो पहला वाला जो कर्व है ये रन करेगा जब C one plus C two के साथ ऑपरेट करेगा, ठीक। तो ये वाला जो कर्व है C one plus C two के साथ जब तुम ऑपरेट करोगे तो पहले वाले कर्व में ऑपरेट करोगे, ठीक। समझते हैं, अगर ये हमारी एनएसडब्ल्यू है तो शुरुआत करोगे आप कर्व वन से, ठीक है, यानी कि जब एनएसडब्ल्यू से पहले, तो ऐसे केस में तुम किस में ऑपरेट करोगे, तुम C one plus C two वाले कैपेसिटर स्टार्ट प्लस रन वाला जो यहाँ पे कैपेसिटर है, दो कैपेसिटर यानी डबल वैल्यू, ये कह सकता हूं मैं इसको डबल वैल्यू कैपेसिटर के साथ रन करोगे, ठीक। ये वाला कर्व में ऑपरेट करोगे सी वन में, और जैसे ही क्या होगा तुम एनएसडब्ल्यू पहुंचोगे तुम्हारा सेंट्रीफ्यूगल स्विच ऑपरेट कर जाएगा, और जैसे ही सेंट्रीफ्यूगल स्विच ऑपरेट करेगा तो तुरंत ही तुम किस में शिफ्ट हो जाओगे, कैपेसिटर रन वाले कर्व में शिफ्ट हो जाओगे। कैपेसिटर रन यानी कि इस वाले कर्व में, इसको ये वाला जो ग्रीन कलर की डॉटेड वाला है, तो यहाँ पे तुम शिफ्ट हो जाओगे। बात समझ में आ रही है? तो ऐसे केस में आप सी वन और सी टू के बीच में शिफ्टिंग करते रहोगे। ये क्यों हो रहा है, due to double value capacitor के कारण ऐसा हो रहा है, ठीक है। जबकि जो प्रीवियस कर्व था मैंने बताया था तुम्हें, उस केस में हम लोग इसी कर्व पे ऑपरेट कर रहे थे, ठीक। तो आई होप अगर तुम्हें अभी भी कोई डाउट है तो पुराने लेक्चर में जाके देख सकते हो, सारे कर्व एक दूसरे से डिफरेंट है, याद रखना। देखो अगर मैं तुम्हें बताऊं, एक बार रिमाइंड करा दूं, तो कैपेसिटर रन वाला जो कर्व था, केवल कैपेसिटर रन यानी कि सी वन के साथ जब था तो पहला वाला कर्व में ऑपरेट कर रहे थे, सेंट्रीफ्यूगल जब स्विच, स्विच हो जा रहा था तो तुम लोग विदाउट स्टार्टर वाले कर्व में आ रहे थे, ठीक है, यहां से शिफ्ट होकर इस वाले कर्व में आ रहे थे। अगर हम बात करें कैपेसिटर रन वाले, कैपेसिटर स्टार्ट कैपेसिटर रन वाले कर्व की, तो उस केस में कोई भी स्विचिंग नहीं हो रही थी, क्योंकि उसमें हमने सेंट्रीफ्यूगल स्विच को पिक्चर से बाहर कर दिया था, तो वहां कोई भी शिफ्टिंग नहीं हो रही थी। लेकिन इस वाले कर्व में क्या हो रहा है, सी वन तुम ऑप-, जब तुम ऑपरेट करोगे डबल कैपेसिटर इंडक्शन मोटर, तो स्टार्टिंग में C one plus C two वाले कर्व पे चलोगे, और जैसे ही तुम कैपेसिटर को हटाओगे, एक कैपेसिटर को, यानी कि यहाँ पे जैसे ही स्विच ऑपरेट करेगा, एनएसडब्ल्यू पे क्या होगा, एनएसडब्ल्यू पे सेंट्रीफ्यूगल स्विच जो होगा वो क्या होगा, ऑपरेट करेगा, और ऑपरेट करने से क्या होगा, ऑपरेट करने से जो सी वन है वो क्या हो जाएगा, वो ऑफ हो जाएगा, सी वन आउट हो जाएगा पिक्चर से, ऑफ की जगह आउट कह सकते हैं, आउट हो जाएगा। तो जैसे ही आउट होगा तो ऐसे केस में तुम क्या करोगे, कैपेसिटर रन यानी कि सी टू वाले कैपेसिटर पे रिलाई करोगे, ठीक। आई होप ये चीज समझ में आ गई होगी, ठीक है। मेन फीचर की बात कर लेते हैं। मेन फीचर क्या है इस मोटर का, तो सबसे खास बात इसकी ability to start heavy loads, बड़ा इंपॉर्टेंट है कि इसके अंदर एबिलिटी होती है कि आप हैवी लोड्स को स्टार्ट कर सकते हो, क्योंकि दो कैपेसिटर इंस्टॉल हो रहे हैं तो बहुत हाई स्टार्टिंग टॉर्क मिलता है, मैंने अभी देखा। दूसरा फीचर हाई पावर फैक्टर होता है, ऑब्वियसली चीज़ है क्योंकि हम लोग कैपेसिटर अच्छा इस्तेमाल कर रहे हैं तो पावर फैक्टर अच्छा मिलेगा। एंड तीसरा ability to develop 25% overload capacity, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये 25% तक ओवरलोड कैपेसिटी, यानी कि एक होता है लोडिंग, एक होती है normal loading, full loading and then होता है ओवरलोड, यानी कि ओवरलोड 25% तक का ओवरलोड ये बियर कर सकता है। एंड लास्ट हाई एफिशिएंसी, ठीक है, क्योंकि जब तुम्हारा पावर फैक्टर अच्छा होगा, लॉसेस कम होंगे, तो एफिशिएंसी हाई देगी। नाउ बात कर लेते हैं एप्लीकेशंस कहाँ हैं इन मोटर्स की। तो सबसे पहली एप्लीकेशन है, याद रखना, जितने भी हाई स्टार्टिंग लोड्स हैं, यानी कि जिसमें हाई स्टार्टिंग लोड्स का मतलब जिसमें हाई स्टार्टिंग टॉर्क की जरूरत है, जैसे क्रेन हो गई या कोई भी ऐसी चीज जहां पे तुम्हें बहुत ज्यादा ताकत लगानी है। फॉर एग्जांपल जैसे हम लोग कह सकते हैं सबमर्सिबल ले लो, सबमर्सिबल जो होता है उसके अंदर भी हम लोग क्या करते हैं, उसके अंदर जो मोटर यूज करते हैं उसमें भी मुझे हाई स्टार्टिंग टॉर्क की जरूरत पड़ती है। तो ऐसे केस में आपने देखा होगा कभी सबमर्सिबल अगर खोल के देखोगे तो उसमें दो वैल्यू, दो कैपेसिटर यूज होते हैं, Double capacitor यूज होता है, ठीक है। तो वहां पे भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एग्जाम्पल क्या है, कंप्रेसर, यानी कि जहां पे भी कंप्रेस करना है तुम्हें कोई चीज को, क्योंकि जब आप किसी चीज को कंप्रेस करते हो तो वहां पे बहुत ज्यादा ताकत की जरूरत होती है, तो स्टार्टिंग टॉर्क बहुत तगड़ा चाहिए, तो इसलिए Double capacitor यूज करेंगे। दूसरा एग्जाम्पल है फायर स्ट्रोक्स में भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। I hope जी समझ में आ गई होगी। तो लेक्चर कंप्लीट हो गया। I hope ये लेक्चर आपको समझ में आया होगा, बड़ा इंपॉर्टेंट लेक्चर था और इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। मैंने लगभग सारे पॉइंट कवर करे हैं, एप्लीकेशन क्या है, स्पीड टॉर्क कर्व क्या है, इससे डिटेल तुम्हें किसी बुक में नहीं मिलेगा। Single phase induction motor with double capacitor value के साथ, ठीक है। आने वाले लेक्चर में हम और डिटेल में जानेंगे, सेंट्रीफ्यूगल स्विच की वर्किंग सीखेंगे, कैपेसिटर कैसे सेलेक्ट करना है उसको जानेंगे, plus one of the most important thing thing कि सिंगल फेज इंडक्शन मोटर को रिवर्स ऑपरेशन कैसे करवा सकते हैं, यानी कि ये तो फॉरवर्ड तो सब घूम रही है, रिवर्स कैसे घुमा सकते हैं, इसको भी हम लोग सीखेंगे। और एक हमारा पार्ट बचा हुआ चल रहा है जो कि है हमारा, आ, शेडेड पोल इंडक्शन मोटर। आने वाले लेक्चर में इन सब के ऊपर चर्चा करेंगे, बहुत मजा आने वाला है। जुड़े रहें और देखते रहें। अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो आप मुझसे शेयर कर सकते हैं, कमेंट सेक्शन बता सकते हैं। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद।